Hello student, welcome to the learnfly. Student, आज हम discuss करने वाले हैं मेंसुरेशन के और एक टॉपिक Right angle triangle के बारे में। पिछले video में हम ट्रायंगल के बारे में बात किए थे, इस video में Right angle triangle के बारे में बात करेंगे। Right angle triangle को हिंदी में कहते हैं आपका समकोण त्रिभुज। क्या कहते हैं इसको? समकोण त्रिभुज। ठीक है, क्या कहते हैं इसको? समकोण त्रिभुज। ठीक है, और हम लोग को पता है ट्रायंगल में क्या होता है, ट्रायंगल का तीनों कोणों का मान कितना होता है आपका 180, मतलब 180 डिग्री। पहले हम ट्रायंगल में बात कर चुके थे कि ट्रायंगल में तीनों कोणों का वैल्यू कितना होता है आपका 180, 180 से ज़्यादा नहीं होगा। ठीक है, लेकिन Right angle triangle में आपका जो एक कोण कितना होगा 90 डिग्री, मतलब वो परपेंडिकुलर होता है। ठीक है, क्या हुआ है कि एक कोण हमेशा क्या होगा आपका 90, जो परपेंडिकुलर होगा, चाहे कोण बी हो चाहे कोण सी हो, मतलब एक ट्रायंगल ए सॉरी एक कोण हमेशा क्या है 90 होगा। इसका जो वैल्यू कितना आ गया आपका 90, ये क्या होगा परपेंडिकुलर है। ठीक है, और Right angle triangle में टोटल थ्री साइड है, हम लोग को पता है, मतलब ट्रायंगल में जैसे three side, right angle triangle में फिर थ्री साइड होता है। इसमें जो आपका पहला साइड क्या है A B, A B side को क्या कहते हैं आपका परपेंडिकुलर, क्या है आपका, जिसको पी से डिनोट किया जाता है परपेंडिकुलर। ठीक है, और बी सी, बी सी को किससे कहते कहते हैं आपका बेस, जिसको बी से डिनोट किया जाता है। ठीक है, और ए सी क्या है आपका हाइपोटेनियस, जिसको ए से डिनोट किया जाता है। और Right angle triangle में एक चीज़ है कि परपेंडिकुलर और बेस से हमेशा बड़ा क्या होगा, हाइपोटेनियस हमेशा बड़ा होगा, मतलब मतलब पी पी बी से हमेशा एच हमेशा क्या होगा बड़ा होगा। ठीक है, जब पी पी और बी से एच बड़ा हो जाए तब हो जाए क्या Right angle triangle. ठीक है, और इसमें जो आपका कोण कितना होगा एक, मतलब एक कोण कितना होगा 90 जो परपेंडिकुलर होगा। ठीक है, Right angle triangle का जब आपका formula बनेगा, इसका जो formula रहता है आपका, अगर इसका एरिया पूछे, मतलब area of right angle triangle, area of right angle triangle, इसका जो आपका formula बनेगा half into P into B. ठीक है, area of right angle triangle का formula होगा half into P B, half into P B, जहाँ पर P का मतलब क्या है परपेंडिकुलर और B का मतलब क्या है बेस और H का मतलब क्या है हाइपोटेनियस। लेकिन इसका जो एरिया निकलेगा, निकालने के लिए formula यूज होगा क्या है half into P B, perpendicular into base. ठीक है, परपेंडिकुलर को हिंदी में कहते हैं लंब और बेस को कहते हैं आधार और हाइपोटेनियस को क्या कहते हैं कर्ण कहते हैं इसको। ठीक है, आशा करता हूँ जो हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हैं उन लोग को समझ में आ गया। परपेंडिकुलर को क्या लंब कहते हैं, बेस को आधार कहते हैं और हाइपोटेनस को कर्ण कहते हैं, ठीक है। तो area of right angle triangle क्या होगा, हाफ इंटू पी बी, ठीक है। अगर मान लीजिए इसमें क्या है आपका थीटा मेंशन नहीं किया गया है, कभी कभी ऐसा रहता है कि आपका एरिया निकालने बोल देगा और इसका थीटा मेंशन कर दिया जाएगा। जब थीटा मेंशन किया जाएगा मतलब पूछेगा कि area of right angle triangle, ठीक है, जब थीटा मेंशन किया जाए तब इसका फॉर्मूला बनेगा half into P B sine theta. क्या होगा आपका, half into P B sine theta. Area of right angle triangle का फॉर्मूला क्या होगा, half into P B sine theta, जहाँ पर पी का मतलब परपेंडिकुलर, बी का बेस और साइन थीटा। जब थीटा मेंशन किया जाए तब आपका फॉर्मूला बनेगा half into P B sine theta. अगर थीटा मेंशन नहीं किया जाए तब इसका फॉर्मूला बनेगा half into P B, half into perpendicular into base, ठीक है। आशा करता हूँ आपको Right angle triangle समझ में आ गया है और इसका जो फॉर्मूला बना आपका फॉर्मूला को भी समझ में आ गया है। इसका फॉर्मूला को याद रखिए क्योंकि हमेशा क्वेश्चन सॉल्व करने में ज़रूरत पड़ता है, ठीक है। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल में फर्स्ट टाइम विजिट किए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thank you very much.